हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम करने वाले हैं class 12th के पॉलीटिकल साइंस के प्री बोर्ड्स का morning shift का पेपर और इसका हम पूरा solution करेंगे। पेपर मुझे बहुत देर से मिला दोस्तों, इसलिए मैं वीडियो अभी बना रहा हूँ, नहीं तो वीडियो मैं पहले ही बना चुका होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरा solution करेंगे, तो वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो इस प्री बोर्ड का जो पहला प्रश्न दोस्तों, और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि इससे पहले जो मैंने पॉलीटिकल साइंस के क्वेश्चन आंसर इम्पोर्टेंट बनाए थे, उन्हीं प्रश्नों में से लगभग सारे प्रश्न प्री बोर्ड में आए हैं दोस्तों। उस वीडियो को भी देख सकते हैं आप। तो चलिए पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, शीत युद्ध के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है असत्य है? तो पहला है, संयुक्त राज्य अमेरिका और उनके साथी देशों के बीच एक प्रतिस्पर्धा थी। बी, यह महाशक्तियों के बीच विचारधाराओं को लेकर एक युद्ध था। सी, शीत युद्ध ने हथियारों की होड़ शुरू की। डी, अमेरिका और सोवियत संघ सीधे युद्ध में शामिल थे। तो जिस इसका जो असत्य कथन वो है डी, अमेरिका और सोवियत संघ सीधे युद्ध में शामिल नहीं थे। तो शीत युद्ध ने हथियारों की होड़ शुरू की, ये भी सही है। यह महाशक्तियों के बीच विचारधाराओं को लेकर युद्ध, ये भी सही है। और संयुक्त राज्य अमेरिका और उनके साथी देशों के बीच एक प्रतिस्पर्धा थी, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित कथन को सही करके पुनः लिखिए। क्यूबा मिसाइल संकट के दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति जॉर्ज बुश थे। तो क्यूबा मिसाइल संकट के समय अमेरिका के राष्ट्रपति थे दोस्तों, वो तो, वो थे जॉन एफ कैनेडी। कौन थे दोस्तों? जॉन एफ कैनेडी उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति थे उन्नीस सौ बासठ में क्यूबा मिसाइल संकट के दौरान। और अगर हम क्यूबा की बात करें तो क्यूबा के राष्ट्रपति थे फिदेल कास्त्रो। जी हाँ, क्यूबा के कौन थे? Fidel Castro. और सोवियत संघ की अगर बात करें तो वो थे गोर्बाचेव। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, प्रतिकूलता के विरुद्ध निरंतरता किस छोटे यहूदी सियोनवादी राष्ट्र का सिद्धांत है? तो इसका जो सही विकल्प है वो है ए, इजराइल। फरक्का विवाद किन दो देशों के बीच है? ए, बांग्लादेश और नेपाल, भारत और नेपाल, भारत और बांग्लादेश, बांग्लादेश और चीन। तो फरक्का विवाद दोस्तों भारत और बांग्लादेश के बीच विवाद है। और विवाद फरक्का बैराज द्वारा जो है, ये किस लिए विवाद दोस्तों है? ये फरक्का बैराज को लेकर, फरक्का बैराज को लेकर यह विवाद है भारत और बांग्लादेश के बीच। और फरक्का बैराज द्वारा नदी का पानी दो भागों में बाट बांटा जाता है। पानी का एक हिस्सा दोस्तों फीडर कैनाल द्वारा हुगली नदी को, जहाँ हुगली नदी अपनी पश्चिम बंगाल भारत को, जबकि दूसरा एक हिस्सा जो है बांग्लादेश को प्रदान किया जाता है। अगर फरक्का बाँध की बात करें तो इसका निर्माण 1961 में शुरू हुआ था और यह योजना में थी और उन्नीस सौ बहत्तर में ये बनकर तैयार हुआ। ठीक है, ये पश्चिम बंगाल प्रांत में स्थित बाँध है दोस्तों और गंगा नदी पर बनाया गया एक बाँध है और इसे लेकर काफ़ी विवाद है भारत और बांग्लादेश के बीच। चलिए, अगर इसमें से भारत और नेपाल के बीच विवाद की बात करें तो भारत और नेपाल के बीच दोस्तों लिपुलेख दर्रा, जी हाँ, लिपुलेख और काला पानी को लेकर विवाद है। ठीक है, लिपुलेख और काला पानी। दोस्तों वीडियो को पूरा देखें, इस वीडियो में हम पूरा का पूरा SOLUTION करेंगे। ठीक है, और चलिए अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान भरिए। भारत और पाकिस्तान के बीच 1972 में क्या हुआ था दोस्तों? शिमला समझौता हुआ। जी हाँ, शिमला समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच 1972 में हुआ था। 1971 के वॉर के समाप्ति के बाद 1972 में भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता होता है। और ये शिमला समझौता अगर हम बात करें तो भारत की तरफ से कौन थी? इंदिरा गांधी। जी हाँ, भारत की तरफ से भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी। और अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो वो थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो। जी हाँ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री। ठीक है, भारत की तरफ से कौन थे? इंदिरा गांधी। और पाकिस्तान की तरफ से जुल्फ़िकार अली भुट्टो। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित कथन के समय सही या गलत को चिन्हित कीजिए। सुरक्षा परिषद के फैसलों से असंतुष्ट होने पर महासचिव वीटो का प्रयोग करता है। तो सुरक्षा परिषद के फैसलों से असंतुष्ट होने पर महासचिव वीटो का प्रयोग करता है। तो दोस्तों ये कथन जो है वो गलत है। ठीक है, वीटो की शक्ति सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्यों के पास है, प्राप्त है, जो पाँच स्थायी सदस्य उनको प्राप्त है वीटो की शक्ति, और दस अस्थायी सदस्य, यानी कुल मिला के देखा जाए तो सुरक्षा परिषद में कुल पंद्रह सदस्य हैं और पाँच सदस्यों को स्थायी वीटो शक्ति प्रदान की गई है। इसमें रूस है, फ्रांस है, चीन है, अमेरिका है और ब्रिटेन। चलिए अगला प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का प्रमुख उद्देश्य क्या था? अगर हम संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की बात करें दोस्तों तो स्थापना 1945 में होती है 24 अक्टूबर को, और इसका स्थापना एकमात्र उद्देश्य था अंतर्राष्ट्रीय शांति। यहाँ विश्व शांति की स्थापना के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। चलिए नेक्स्ट, स्वतंत्रता के बाद रजवाड़ों को भारतीय संघ में किसके द्वारा शामिल किया गया? तो वो था दोस्तों विलय पत्र, या कह सकते हैं विलय पत्र या इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के द्वारा भारतीय रजवाड़ों को शामिल किया गया। या इसमें भी अगर आप देख सकते हैं तो इसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका थी। अगला प्रश्न है, नीति आयोग में नीति का पूर्ण रूप लिखिए। नीति आयोग में नीति का जो पूर्ण रूप है दोस्तों वो है नेशनल, जी हाँ क्या है, national, national institution, institution for transforming India. Okay, NITI Aayog की स्थापना आपको पता है दोस्तों 1 जनवरी 2015 को की गई। योजना की समाप्ति के बाद नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं होते हैं भारत के प्रधान मंत्री। ठीक है, और अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे दोस्तों अरविंद पनगड़िया। अगला, राष्ट्रीय विकास परिषद किस प्रकार का निकाय है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये एक नीति निर्धारक संस्था क्या है? नीति निर्धारक संस्था है, नीति निर्धारक संस्था है राष्ट्रीय विकास परिषद। अगर इसके अध्यक्ष की बात करें तो इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, प्रधानमंत्री। और इसकी स्थापना कब की गई थी राष्ट्रीय विकास परिषद की? तो स्थापना दोस्तों 6 अगस्त को की गई थी, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को इसकी स्थापना की गई थी। उद्देश्य अगर हम बात करें दोस्तों तो केंद्र और राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करना है, इसका उद्देश्य होता है। ठीक है, और चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें, ताशकंद समझौता किन दो देशों के मध्य हुआ? तो ताशकंद समझौता दोस्तों हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच। ताशकंद समझौता कब हुआ था दोस्तों? 10 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को लंबी वार्ता के बाद 11 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को ताशकंद समझौता होता है। ये ताशकंद समझौता होता है भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री, यहाँ लाल बहादुर शास्त्री के बीच और प्रधान और वहाँ के जो पाकिस्तान के जो जनरल होते हैं उनका नाम था दोस्तों अयूब खान। जी हाँ, जनरल अयूब खान। ठीक है, ताशकंद कहाँ पड़ता है दोस्तों? तो ताशकंद अगर हम बात करें तो ये उस समय में ये यूएसएसआर का एक हिस्सा था। आधुनिक की बात करें तो उज्बेकिस्तान, जी हाँ, उज्बेकिस्तान की राजधानी है, ठीक है, ताशकंद। चलिए अगला प्रश्न, भारत ने सोवियत संघ के साथ 20 वर्ष की संधि किस वर्ष की? तो भारत ने सोवियत संघ के साथ 20 वर्ष की संधि उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में की थी। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत की परमाणु नीति के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? तो भारत के परमाणु नीति के संदर्भ में जो कथन असत्य है दोस्तों वह है परमाणु शस्त्र का प्रयोग करने की शक्ति सेना के हाथ में है। तो परमाणु शस्त्र का प्रयोग करने की शक्ति प्रधानमंत्री के हाथों और प्रधानमंत्री उसके मंत्रिमंडल के हाथों में होती है दोस्तों। बाकी तीनों कथन सत्य हैं, ठीक है। और भारत ने प्रथम परमाणु परीक्षण किया था 1974, उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे इंदिरा गांधी। और दूसरा किया था हमने 1998 में, उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी। इसी तरह अगला है दोस्तों क्वेश्चन ये क्या है, पंचशील के सिद्धांत की घोषणा किस वर्ष की गई? तो पंचशील के सिद्धांत की घोषणा उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में की गई। तो अगर हम पंचशील की बात करें तो दोस्तों पंचशील उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को दिल्ली में किया गया समझौता कब किया था? 29 अप्रैल को दिल्ली में ये समझौता हुआ था। उसमें भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू और चीन के राष्ट्रपति थे चाउ एन लाई, ठीक है। और पंचशील समझौते के पांच सिद्धांतों का जो उद्देश्य बनाया गया कि दोनों राष्ट्र एक दूसरे की सीमा का सम्मान करेंगे, एक दूसरे की सीमा में दखल नहीं देंगे, ठीक है। इस तरह के पांच समझौते थे इस पंचशील समझौते का। और ये तिब्बत को लेकर समझौता किया गया था दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों है, इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसने किया? तो इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किया है दोस्तों रास बिहारी बोस। बहुत से बच्चों ने चंद्र सुभाष चंद्र बोस लगाया होगा, मुझे पता है। तो इंडियन नेशनल आर्मी के स्थापना के जो संस्थापक थे वो थे रास बिहारी बोस। और दोस्तों 1943 में इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना की थी उन्नीस सौ तिरालीस में। अगर हम बात करें तो सबसे पहले इंडियन नेशनल आर्मी की जो बात की थी वो थे कैप्टन मोहन सिंह। यहाँ कैप्टन मोहन सिंह इनके दिमाग की उपज थी कि इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना की जाए, कैप्टन मोहन सिंह।
और रास बिहारी बोस, ठीक है, ये वो लोग थे जिन्होंने इसके महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो वास्तव में किसने की थी? रास बिहारी बोस ने इसकी स्थापना की थी 1943 में। किसकी सहायता से? जापान की सहायता से, राइट। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर जो सत्तर है दोस्तों, श्रीलंका को स्वतंत्रता किस वर्ष प्राप्त हुई? तो श्रीलंका को स्वतंत्रता 1948 ईस्वी में प्राप्त हुई दोस्तों। कब प्राप्त हुई थी? 1948 में। जी हाँ, 1948। किस दिन? 4 फरवरी 1948 को श्रीलंका को स्वतंत्रता प्राप्त हुई और भारत पहला देश था जिसने श्रीलंका को क्या दिया था? मान्यता प्रदान किया था। उसके अलावा 22 मई, इसी बाद 22 मई, 22 मई 1972 को जो है श्रीलंका क्या बन गया दोस्तों? गणतंत्र यानी रिपब्लिक बन गया। श्रीलंका की राजनीति किस समुदाय का दबदबा रहा है? तो सिंहली समुदाय का दबदबा रहा है और सिंहली और तमिल में वहाँ पर लगातार भारत में मतभेद भी रहे हैं। तमिल और सिंहली लोग, सिंहली लोग जो वहाँ अपने आप को मूल निवासी मानते हैं, तमिल वो लोग जो भारत तमिलनाडु से गए हुए थे। सिंहली और तमिल में वहाँ पर हमेशा भेदभाव रहता है दोस्तों। अगला है, इसी का क्वेश्चन है, स्वतंत्रता से पूर्व श्रीलंका को किस नाम से जाना जाता था? तो स्वतंत्रता से पूर्व श्रीलंका को सिलोन के नाम से जाना जाता था। श्रीलंका में किस प्रकार की राजव्यवस्था कायम है? तो श्रीलंका में दोस्तों वह है लोकतंत्र कायम है। जी हाँ, लोकतंत्र। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा यूनिसेफ का कार्य नहीं है? तो दोस्तों बच्चों के लिए आपातकालीन निधि एकत्रित करना, वैश्विक स्तर पर श्रमिकों के लिए कार्य करना, वैश्विक स्तर पर बच्चों को स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराना, ठीक है, ये तीनों यूनिसेफ का कार्य है। लेकिन चौथा वैश्विक स्तर पर, ठीक है, बच्चों के विकास यानी ये वैश्विक स्तर पर बच्चों के विकास कार्यक्रम, वैश्विक स्तर पर बच्चों को स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराना, वैश्विक स्तर पर श्रमिकों के लिए कार्य करना, ये भी नहीं है। बाकी ए सी और डी तीनों यूनिसेफ का कार्य है। यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो यूनिसेफ का मुख्यालय यहाँ पर है न्यूयॉर्क में। स्थापना हुई थी इसकी 1946 में, उन्नीस सौ छियालीस में। अगला है कौन सा कथन असत्य है? यूनिसेफ की स्थापना संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा की गई। यूनिसेफ संयुक्त राष्ट्र संघ का एक निकाय है। यूनिसेफ विश्व के लगभग सभी देशों में सफलतापूर्वक कार्य कर रहा है और यूनिसेफ विश्व व्यापार के नियमों को तय करता है। तो ये डी इसका असत्य है दोस्तों। यूनिसेफ की स्थापना कब हुई? तो 1946 में। अगर इसी तरह और हम बात करें दोस्तों तो यूनिसेफ के साथ साथ जो और भी क्वेश्चन बन सकते हैं इसी से रिलेटेड, ठीक है।
तो उसमें अगर हम बात करें तो इसमें एक क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, अंकटाड यानी U N C T A D, जी हाँ अंकटाड से भी क्वेश्चन बन सकता है, यानी United Nations Conference on Trade and Development, ठीक है। स्थापना इसके कब की थी अंकटाड की? 1964, ठीक है। ये भी संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग है। इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? मुख्यालय है जिनेवा में, जी हाँ जिनेवा स्विट्जरलैंड, राइट। ये व्यापारिक संबंधी गतिविधि देखता है। इसके अलावा अगर प्रश्न बन सकता है दोस्तों तो वो है I L O, जी हाँ I L O से भी प्रश्न बन सकता है। I L O की स्थापना 1919 को की गई थी, यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। इसका मुख्यालय जो है कहाँ है दोस्तों? जेनेवा में है। और I L O को 1969 में पीस का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। इसके अलावा अगर इसी तरह क्वेश्चन बन सकता है तो है डब्ल्यू टी ओ से बन सकता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से भी क्वेश्चन बन सकता है। स्थापना है दोस्तों इसकी की गई थी 1995 में और इसका मुख्यालय भी कहाँ पर है? जिनेवा में। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न मैच करना है दोस्तों, तो मैच करते हैं। ए यानी फर्स्ट मिखाइल गोर्बाचेव जो है दोस्तों किसे मिलेंगे? तो मिखाइल गोर्बाचेव मिलेंगे सुधारों की शुरुआत, ठीक है। एक जो है बी। इसके बाद हम देखेंगे सेकंड का है रूस सोवियत संघ का उत्तराधिकारी 1991 में जब सोवियत संघ विघटन हो गया तो रूस उसका उत्तराधिकारी बना। बोरिस येल्त्सिन की बात करें तो दोस्तों ये रूस के राष्ट्रपति थे। और वार्सा की बात करें तो ये एक सैनिक संधि थी, यानी नाटो के उपलक्ष्य में, नाटो के आधार पर वार्सा पैक्ट की स्थापना भी 1955 में की गई थी, ठीक है दोस्तों। चलिए ये भी हो गया। अगला है भारत को सत्ता के, के नए केंद्र के रूप में स्थापित करने वाले कोई दो उदाहरण, दो कारण लिखिए। तो भारत को सत्ता के केंद्र के रूप में स्थापित दो कारण क्या है कि भारत विश्व का दुनिया विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है और भारत जो है लगातार उभरती अर्थव्यवस्थाओं में से एक रहा है। ऐसे दो प्रांतों का नाम लिखिए जिनका विभाजन ब्रिटिश इंडिया के विभाजन के साथ हुआ। केवल दो ही प्रांतों विभाजन के कारण क्या थे? तो ऐसे दो प्रांत दोस्तों है, एक था पश्चिमी पंजाब, जी हाँ पंजाब, पश्चिमी पंजाब, और दूसरा था बंगाल। ये वो दो प्रांत है जिसका ब्रिटिश इंडिया के साथ विभाजन हुआ। और क्योंकि ये दोनों प्रांतों में जो दो कारण क्या था इसमें कि दोनों प्रांतों में कहीं कहीं मुसलमान कहीं कहीं हिंदू हुए थे अधिकतर, ठीक है, इसी वजह से यहाँ पर इसका विभाजन भी हो गया। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, तीसरे लोक तीसरे लोकतांत्रिक अभ्युत्थान की किन्हीं दो विशेषताओं को लिखिए। अगर हम लोकतांत्रिक अभ्युत्थान की बात करें तो ये नए सिलेबस वाला क्वेश्चन है दोस्तों। तो प्रथम लोकतांत्रिक अभ्युत्थान की अगर हम बात करें तो होता है कब? 1950 से लेकर है 1970 के दशक तक।
दूसरे लोक लोकतांत्रिक अभ्युत्थान की बात करें तो 1980 का दशक तक था और तीसरे लोकतांत्रिक अभ्युत्थान की बात करें तो 1990 से लेकर अब तक, ठीक है। तो तीसरे लोकतांत्रिक अभ्युत्थान की अगर बात करें तो इसमें सबसे बड़ा जो परिवर्तन था दोस्तों वो हमारी आर्थिक नीति में, आर्थिक नीतियों में परिवर्तन किया गया, ठीक है। आर्थिक नीति में बहुत उसमें बदलाव किया गया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो वैश्वीकरण को अपनाया हमने, यह 1991 में वैश्वीकरण की नई नीतियों को अपनाया भारत ने। उन्नीस सौ इक्यानवे में एल पी जी यानी लिक्विडाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन यानी उदारीकरण, वैश्वीकरण और निजीकरण को हमने <clears throat> बढ़ावा दिया, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें तो सिद्धांत को, विकास के सिद्धांत पर ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान हमने आगे बढ़ाया। यह हो गया इसका आंसर। अगला क्वेश्चन, शाह जांच आयोग का गठन क्यों किया गया? तो दोस्तों बताइए, आपातकाल की जांच करने के लिए शाह जांच आयोग का गठन किया गया था पच्चीस जून, जी हाँ पच्चीस जून नाइनटीन सेवेंटी फाइव को आपातकाल लागू किया गया था और इसी की जांच करने के लिए शाह जांच आयोग का गठन किया गया। शाह जांच, शाह आयोग कौन थे दोस्तों? तो वो भारत के न्यायमूर्ति जे सी शाह थे। कौन थे दोस्तों? भारतीय न्यायमूर्ति जे सी शाह की अध्यक्षता में शाह आयोग का गठन किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों है, कोई दो तर्क देकर स्पष्ट कीजिए गुट निरपेक्षता नीति का भारत को सीधा लाभ कैसे हुआ? तो, तो गुट निरपेक्षता नीति के भारत को सीधा लाभ हुआ दोस्तों, क्योंकि भारत गुट निरपेक्ष नीति के अपनाने के कारण क्या दोस्तों, दोनों देशों के युद्धों से बचा रहा और अपने विकास में लगातार प्रयासरत रहा और भारत दोनों देशों का लाभ भी प्राप्त करता रहा। इसके अलावा अगर हम बात करें भारत के प्रथम आम चुनाव को आयोजित करने में आई किन्हीं चार बाधाओं का वर्णन कीजिए। तो भारत के प्रथम चुनाव को कराने में आई बाधाएं कौन कौन सी दोस्तों? पहले बात करें तो देश में 40 लाख मतदाता थे और अगर अब देश की बात करें तो हमारे यहाँ पर जो शिक्षित जनसंख्या थी, शिक्षित आबादी, जो शिक्षित लोग थे वो केवल 17% थे, ठीक है। और इतनी बड़ी जनसंख्या को इतने कम शिक्षित लोग थे, उनके लिए उनको चुनाव के बारे में बताना, ठीक है, चुनाव क्या होता है, वोट कैसे डालें, इनको बताना काफ़ी ज़रूरी था, परंतु वो संभाल नहीं पाए हम। फिर भी जब चुनाव द्वारा मतदाता की लिस्ट जारी की गई तो उसमें मतदाता लिस्ट में बहुत ज़्यादा गड़बड़ी हुई और हम आर्थिक रूप से भी कमज़ोर हो थे। ये कुछ बाधाएं थी पहले लोकतांत्रिक चुनाव जो उन्नीस सौ बावन में संपन्न हुआ था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों है, उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव को राजनीतिक पर्यवेक्षकों ने राजनीतिक भूकंप की संज्ञा क्यों दी? तो उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में राजनीतिक पर्यवेक्षकों ने भूकंप की संज्ञा इसलिए दी थी क्योंकि आपको पता है कि उन्नीस सौ चौंसठ में भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु आती है। उन्नीस सौ छियासठ में, ठीक है दोस्तों, नाइनटीन सिक्सटी में लाल बहादुर शास्त्री की भी मृत्यु जाती है। और 1900 हमें आर्थिक खाद्यान्न के संकट का सामना करना पड़ा और इसी बीच में उन्नीस सौ पैंसठ में भारत और पाकिस्तान का युद्ध भी हुआ था। और उन्नीस सौ सड़सठ में दोस्तों पहली बार प्रांतों में गैर कांग्रेसी सरकार भी बनी थी केरल में, तो ये इसलिए इसे राजनीतिक भूकंप की संज्ञा भी दी जाती है। अगला है उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव के समय भारत की आर्थिक और राजनीतिक स्थिति का वर्णन कीजिए। प्रश्न छब्बीस दोस्तों दो हज़ार चौदह के आम चुनाव के बाद भारतीय राजनीति में कौन सी प्रमुख प्रवृत्ति को देखा गया, इसका भारतीय नागरिकों पर क्या प्रभाव पड़ा स्पष्ट कीजिए। 2014 के आम चुनाव के बाद से देखते हैं दोस्तों तो भारत में राजनीति का ध्रुवीकरण बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। ठीक है, जातीय राजनीति, जातीय राजनीति पर ध्यान ज़्यादा दिया जा रहा है, राजनीतिक हिंसा का इस्तेमाल किया जा रहा है और जुमलेबाज या कह सकते हैं अधिकतर अधिकारों को यानी नागरिकों के जन कल्याण को तरजीह नहीं दी जा रही, सिर्फ राष्ट्रवाद और राष्ट्र प्रेरित लक्ष्यों को पूरा करने में ही सारा ध्यान जा रहा है। इससे नागरिकों पर बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ा है। ठीक है दोस्तों, अगला है भारतीय राजनीति में गठबंधन सरकार के कौन से दो सकारात्मक तथा दो नकारात्मक प्रभाव देखे जा सकते हैं। अगर हम गठबंधन सरकार के सकारात्मक प्रभाव देखें तो दोस्तों इसमें गठबंधन सरकार से लोकतांत्रिकरण को बढ़ावा मिलता है और सरकार जो है निरंकुश होने से बचती है। ये दो सकारात्मक हैं। और अगर हम नकारात्मक परिणाम की बात करें दोस्तों तो नकारात्मक परिणाम क्या होता है? पहला, सरकार क्या दोस्तों रहती है, अस्थिर रहती है, सरकार कभी भी गिर सकती है। और दूसरा नकारात्मक ये है कि कार्यों के प्रति असंवेदनशीलता रहती है। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, मैप है ये, तो यूरोपीय संघ का एक सदस्य देश जो सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है तो वो है दोस्तों फ्रांस। अभी तो अब एक ही बचा हुआ है, फ्रांस बचा हुआ यूरोपियन यूनियन से, तो ब्रिटेन ब्रेग्जिट हो चुका है तो अब तो रहा नहीं दोस्तों, पहले दो थे। ठीक है, भूतपूर्व सोवियत खेमे का देश जो सोवियत संघ के विघटन के पश्चात यूरोपीय संघ का सदस्य बना। अगर हम वो देश, उस देश का नाम क्या था जो सोवियत संघ के विघटन के पश्चात क्या बना दोस्तों, पश्चात यूरोपीय संघ का सदस्य बनता, उसका नाम क्या था? एस्टोनिया। जी हाँ, एस्टोनिया। ये यूरोपियन संघ का सदस्य बन जाता है, लेकिन ये सोवियत संघ का हिस्सा था, पंद्रह गणराज्य बटे थे। यूरोपीय संघ मुद्रा यूरो का प्रतिरोध करने वाला देश कौन सा है? तो प्रतिरोध करने वाला देश है दोस्तों वो है डेनमार्क और फ्रांस। ठीक है, सॉरी डेनमार्क और स्वीडन। इसके अलावा इराक पर अमेरिकी हमले का विरोध करने वाले देश कौन थे? तो वह है दोस्तों जर्मनी और फ्रांस। अगला एक ऐसे देश जिसके प्रधानमंत्री ने उसे यूरोपीय बाजार से अलग रखा हुआ है तो, तो वह है हमारा, जिसे के ब्रिटेन की बात करें, ब्रिटेन अब ब्रिटेन से ब्रेग्जिट हो चुका है। ठीक है, और ये जो कार्टून है दोस्तों, दिए गए कार्टून का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो दोस्तों ये जो कार्टून है ये चैप्टर वन से लिया गया है। जी हाँ, चैप्टर वन से लिया गया है कार्टून, इसके हमने बताया था पहले भी। देखते हैं ये कार्टून क्या दर्शा रहा है। तो दोस्तों ये कार्टून भारत में देसी राज्यों के विलय को दर्शा रहा है, रजवाड़ों के विलय को दर्शा रहा है। और ये इसके अलावा देखें कार्टून के दाएं ओर खड़े नेता कौन है, तो वह सरदार वल्लभ भाई पटेल। इन्होंने किस मामलों को सफलतापूर्वक सुलझाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो रजवाड़ों के विलय, देसी रियासतों के विलय को के मामले को सफलतापूर्वक निपटारा करने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। सरदार वल्लभ भाई पटेल को की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण थी दोस्तों। बैठे हुए व्यक्ति ने अपने पास संदूक में क्या रखा हुआ है? तो बैठे हुए व्यक्ति ने अपने पास संदूक में दोस्तों वो प्रशस्ति पत्र रखा हुआ है जिसके माध्यम से उनको विलय करना है। ठीक है दोस्तों, ये रहे इस चैप्टर के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो आप देख लीजिए, सोवियत अर्थव्यवस्था को संयुक्त राज्य अमेरिका की अर्थव्यवस्था से अलग रखने वाले कोई तीन विशेषता लिखिए। सोवियत संघ के विघटन ने समकालीन विश्व राजनीति को किस प्रकार प्रभावित किया और स्वतंत्रता के समय भारत के समक्ष आई गई तीन चुनौतियों की व्याख्या कीजिए। इन सभी क्वेश्चनों के आंसर दोस्तों हमने पहले भी दिया हुआ आपको, और आप पहले वीडियो भी देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है। तो अगला जो हम करेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम इवनिंग शिफ्ट का जो क्वेश्चन सोल्व करेंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद।